हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे। नेहा के किचन में आप लोग का स्वागत है। मैं चढ़ाई हूँ गैस पे कढ़ाई, उसमें डाले हैं तीन से चार स्पून सरसों का तेल। तेल गरम हो गया है तो उसमें हाफ़ स्पून डाले हैं जीरा। जीरा चटकने लगा है तो उसमें डालेंगे तीन से चार मोटा कटा हुआ प्याज। प्याज को अच्छे से मिक्स करेंगे। हाफ़ स्पून डालेंगे हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर को भी अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद कुंदरू भी मिक्स करेंगे। kundru की सब्ज़ी बहुत बन के टेस्टी तैयार होता है। kundru की सब्ज़ी धीमी आंच पे बनाई जाती है क्योंकि पानी वाला सब्ज़ी होता है। धीमी आंच पे पकाएंगे तो बहुत अच्छा बन के तैयार होगा। इसको ढक के थोड़ी देर पकाएंगे। kundru की सब्ज़ी बहुत ही हेल्थफुल सब्ज़ी है, इसको हमें खाना चाहिए। भरपूर मात्रा में कैल्शियम होता है, आयरन होता है, vitamin A, vitamin C, vitamin B भी इसमें मिलता है। शुगर को भी कंट्रोल करता है। अच्छे से मिक्स करेंगे। बेसिक मसाला डाल के सूखी सब्जी बनाएंगे। लाल मिर्च पाउडर डालेंगे 1 स्पून। अब ऐड करेंगे धनिया पाउडर। बेसिक मसाले से बनाएंगे सब्जी। सब्जी बनके बहुत ही टेस्टी तैयार होगा। अब 1 स्पून डालेंगे गरम मसाला। नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। अच्छे से मिक्स करेंगे। इस सब्जी को आप फुल्का या पराठा किसी के साथ एंजॉय कर सकते हैं। इसको ढक के पकाएंगे। चलिए चेक कर लेते हैं। सब्जी को चलाएंगे अच्छे से। बहुत लोग इस रेसिपी से बनाते होंगे और जो लोग नहीं बनाते होंगे, जो लोग नहीं बनाते होंगे इस रेसिपी से एक बार ज़रूर ट्राई करिए आप लोग। ये सब्ज़ी बन के बहुत ही अच्छा लगता है। इसको मिक्स चलाएंगे, फिर ढक के थोड़ी देर पकाएंगे सब्ज़ी को। उसके बाद 2 से 3 इसमें ग्रीन चिल्ली डालेंगे। मुझे अच्छा लगता है हरी मिर्च लंबे ऐसे काट के। देखिए फाइनल लुक सब्जी का ऐसे बन के तैयार हुआ है। चलिए कर लेते हैं प्लेटिंग। आप लोग कहाँ से मेरी वीडियो देखते हैं, आप लोग को मेरा वीडियो कैसा लगता है, रेसिपी कैसा लगता है? अगर थोड़ा भी अच्छा लगता हो तो कमेंट करिए, शेयर करिए, लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए।